असलाम अलेकूम वेल्कम बैक टू माइ चाइनल आज हम मलाई के पराठे बनाएंगे आटा है यह और यह मलाई है शकर यह स्टार्ट करेंगे अभी पहले आटा गुन लेंगे कि थोड़े थोड़े पानी से गुनते जाएंगे आटा है कि अब आप एसे छोटे से वर्दन में लिए तो जल्दी गुन दे जाता आटा आप लोग को थोड़ा पहलावा रहातों नहीं आता थोड़ा बंद रहना कठोरा या कोई भी छोटा सब गोना अच्छी आटा है सब गुन लेए वाले और एक फाइम मिनिट्स रेस्ट करने देए आटे को उसके बाद ते लेके तोड़ा सो और गुन लेए आटे को अच्छी रोटी बंती और भुत टेस्टी होती है पराटे मलाई वाले अच्छी सबर्दा सच्छे माशालला वाल टेस्टी होते हैं खाइए आप लोग बनाकर मेरे आइडिये से बनाकर देखे खाइए मिठी रोटी भी बोलते देखे थोड़े लोगां वह वी बताती हूं मैं शकर दालना है उसमें सिरूं जैसा कर लिए वाल से थोड़ा-थोड़ा पोर्शन लेखे थोड़ा-थोड़ा पोर्शन लेखे थोड़ा हुश्की के लिए आठाब लेखे थोड़ा साथ अटा भी आप लेके दो पॉर्शं ले ली थी, मैं छोटे-छोटे बॉल्ल्स बना के, अब भी बेलेंगे टो सीम साइस के दो भी बेल लेना है अपने को, सीम साइस के दो भी बेल लेना है, ये एक होगी, इसको साइड में रखें, और एक बेलेंगे चली तूभी बे लेगे अभी क्या करेंगे ये वन स्पून, वन अंड़ाफ स्पून मलाई को स्प्रेट कर देंगे वन स्पून भी दाले तो चलता और वन स्पून शूगर दाल देंगे वन या वन अंड़ाफ स्पून दाल देंगे शूगर ये मलाई को पूरा स्प्रेट नहीं करना है क्यों मुले तो हुआ चुल्ले पे दाले तो स्प्रेड हो जाती वह पक्के अंदर मेल्ट होते रहे तीद मलाई यह पूरे कॉर्नर्स बन कर देंगे अच्छे से लगा के तो मलाई बाहर निकल जाती इसा एक फोक लेकर कॉर्नर्स पे थोड़ा दीखें करें पे छ शनुट बदोड़ा निकैं जाती बना मेले तो स्ट्कित्भा हो जाती यह थो़ेड़ा इसलिदें कि पे लिखेड हो चोक लाद पहां है तो गी से बगारेंगे असली घी से इसको थोड़ा सब्सक्राइब के पल्टा लेंगे गी जिन एक पल्टा लेंगे पल्टा लेंगे इसको थोड़ा से इसको थोड़ा लेंगे इसको थोड़ा है अजिए से पत में देगे, दो साइटी ये देखिए, ची ये सी, जो दो दो अजिए, वो साइट भी होगी ये देखिए, रिडी है स्वेट एज पराटा, जबरदस्त मलाई पराटा खाइए, कौशा ओछ उखन तया, घर में ट्राइक करेए, ये बनाना ट्राइक करिए, शेयर करेए, सब्सक्राइब करेह, लाइक करेह, कमेंट्स करिए दौाओं में याद रखिए हो कि आला आफिस